हलो दोस्तों नमस्कार एजुकेशन गड़ चैनल में आपका सौगत है दोस्तों आज हम इस वीडियो में चैतिस गड़ इतिहास से रिलेटर यहां पर टॉप 50 कोईशन को यहां पर डिसकस करेंगे और टॉप आज से 50 कोईशन होगा जो आगे आने वाले एक्जाम में हमारे ल प्रख्यास सतंतरता संग्राम सिनानी सिंग्रॉल के करताब या इस्थाल जिले को चुनिए इसका सही अंसर है प्रख्यास सतंतरता संग्राम सिनानी रगुननंदा सिंग्रॉल दूर्ग जिले के संबधित थे इन्हों ने 1942 में दूर्गा के कचहरी में आगजनी की घटना को अंजाम दिया था ने इस्था कोश्चन है चतिस गड़ का प्रथम स्रमिक अंदोलन कहां हुआ था इसका सही अंसर है आप्ठन भी राजनांद गउंने चतिस गड़ का प्रथम श्रमिक अंदोलन हुआ था इस्था कोश्चन है बिलास्पूर के सुंत्रता संग्राम सिनानी नहीं थे इसका सही अंसर है option E अमरनाथ तिवारी बिलासपूर के संतरता संग्राम सिनानी नहीं है बिलासपूर के संतरता संग्राम सिनानी में बेरेश्टार श्यदिलल यदू नंदन प्रसाश्रीवास्तो चिंतामडी उतल वार, राज किश्व र वर्मा बिलासपूर से सम्भधी थे जबकि अमार नातिवारी बिलासपूर से सम्भधी नहीं बिलासपूर में वानर सेना के संस्थापक कौन थे इसका सही अंसर है option B वासू देव देवराज बिलासपूर में वानर सेना के संस्थापक है question के स्पस्थी करहर देखते हैं सवीना अवेग्या अंदोलन के दवराण बिलासपूर में वासू देव देवराज के द्वारा वानर सेना का गठन किया गया जबकि राइपूर में यती अतनलाल और ने बानर सेना का गठन कर उसे संचालित किया गया तथा बली राम दुबे अजाद द्वारा इसका नेत्वित किया गया राइपूर में दोस्तों जो वानर सेना का गठन हुआ था इसका गठन यती यतनलाल द्वारा किया गया था और इसका नेत्वित करता कौन था तो बली राम दुबे द्वारा इनका नेत्वित किया गया नेस्ट क्वेशन है उस प्रिस्पेक्ति को चुनिये जो पेशे से मुल्ता हो वकिल थे परन्तु एक अच्छे सेवक भी थे इनकी एक पुस्तक का नाम है हॉलेंड का इतिहास इसका सही अंसर है अप्शन डी ठाकूर छेदीलाल कोशन के स्वश्टी करार दिखते हैं बिलासपूर के बैरिष्टर छे द्रता संग्राम सिनानी के सौधिनता ओलेंड का इतिहास इनकी प्रमुक रशन थी चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइकन को प्रेश कर दिजिए क्योंकि यही हमारा महिनत का फल होता है नेस्टर कुशन है गट्टा सिली सत्यागरह के नेता थे इसके सही अंसर है अप्शन सी श्री मेघावाले और श्री जगताब गट्टा सिली सत्यागरह के नेता थे जून 1931 में हुए गट्टा सिली सत्यागरह का नेतित्य नरायान राओ मेघावाले और नत्थु जगताब और बाबु छोटे लाल स्रिवास्तों के दुवारा किया गय था अंग्रेजों के सोसर तथा वन कानून के विरोध में यहाँ सत्रेगरह किया गया था नेश्टा कॉश्चन है सूरत कांग्रेस 1907 में 36 गड़ का प्रतिनीधित्व किस ने किया था इसका सही अंसर है आप्चन फर्स्टा पंडी सुंदालाल सर्मा कॉश्चन का स्पश्टी कराणर दिखते है 1907 में सूरत सहर में आउजित कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में पंडी सुंदाला सर्मा ने 36 गड़ का प्रतिनीधित्व किया था नेश्टा कॉश्चन है सुंदालाल ने हस्त लिखी जेल पत्रीका कितने प्रिष्टो की लिखी थी इसका सही अंसर है आप्चन भी 18 प्रिष्ट की कॉश्चन के स्पश्टी कराणर दिखते हैं सुंदाला सर्मा द्वारा 1922 से 23 में जिल से क्रिष्ण जल में इस्थनी पत्रीका का प्रिष्टो की थी नेश्टा कॉश्चन है रैपूर केस के प्रमुक हीरो थी इसका सही अंसर है आप्चन दी परसराम सोनी परसराम सोनी अपने साथियों के साथ मिल कर रिवालवार बम गोली आदी का निर्मार करना चाहते थे एक साथी सीव नंदन के मुखबरी से सब गिरिपतार कर लिए गए और इस घटना को रैपूर सेहंत्रा के नाम से जाना जाता है नेश्टा कॉश्चन है राजनान गाउं रियासत में सीपी काटन मिल्स की स्थापना के समय वहां के सासक कौन थे इसका सही अंसर है अप्शन ए बलराम दास कॉश्चन के स्पश्टी कराना दिखते हैं राजनाम गाउं रियासत के सासक बर्रामदास के सहयोग से इंग्लेन के मैक वेथ ब्रदर्स ने 1890 में बी एंसी मिल की स्थापना की थी नेस्ट कुश्चन है सोना खान के नरायर सी को प्रत्थम बार कब गिरिपतार कर जेल में डाला गया इसका सही अंसर है अप्सन सी अक्टूबर 1856 में सोना खार के नरायर सी को प्रत्थम बार गिरिपतार कर जेल में डाला गया कुश्चन के स्पश्टी करार दिखते हैं 1856 में पड़े अकाल के दावरान कर्जडोल के वैपारी के गोदाम से आनाज लूटने के आरोप में रहे नेश्टा कुश्चन है आसोहयोग अंदोलान के समय चत्यस गड़ में औरेडी मजिस्ट्रेट के पास से त्याग पात्र देने वाले इन में से कौन था इसका सही अंसर है अप्सन ए काजी समसेर खान के स्पश्टी करार दिखते हैं आसोहयोग अंदोलान के दवरान काजी समसेर खान ने चत्यस गड़ में औरेडी मजिस्ट्रेट के पास से त्याग पात्र दे दिया था नेश्टा कुश्चन है निम्न लिखीत में से किसके साथ चत्यस गड़ के परास राम सुनी जी का नाम जूरा है इसका सही अंसर है option की उप्रोक्त सभी विकल्पों के साथ और थार त्रिवालवर बनाने नेपाम बम तथा अगनी बम बनाने और बुलेट या गोलिया बनाने तथा धुवा फैलाने वाले बम बनाने आदी सभी विकल्पों से इनका नाम जूरा है कोश्चन के स्वश्ची कराण दिखते हैं कोश्चन के स्वश्ची कराण दिखते हैं माखानलाल चतुरवेदी द्वारा 1921 में बिलासपूर के जेल में उस्पकी अभिलासा पविता की रष्णा की गई थी इसे दोस्तों विस वर्षे 2020 में साव वर्षे पूर्णा हो गए हैं नेश्चन कोश्चन है प्रख्यास वतंत्रता संग्राम सिनानी सुन्दाला सर्मा के पीता का नाम था इसका सही अंसर है आप्शन चीप जिया लाल त्रिपाठी कोश्चन का इस प्रश्चिक रहर दिखते हैं अठा साव विक्यासी में राजीम की निकट चमसूर में पैदा हुए पंडी सुन्दाला सर्मा के पीता का नाम श्री जिया लाल त्रिपाठी था नेश्टा कोश्चन है मंटोरा भाई मुटकी भाई पुटेनिया भाई केजा भाई को उनके संत्रत अंदोलन के किस कार्या हेतु जेल में रखा गया था इसका सही अंसर है आप्शन ए विदेशी समान के विक्री के उधारान धर्ना प्रजर्शन किया था जिनके कारण इन सभी को जेल में रखा गया था सवन्या अवग्या अंदोलन के दवरान विदेशी समान के विक्री के विरोध में धर्ना देने के कारण मंटोरा भाई, राधा भाई, फुटकी भाई और आदी को गुरिपतार किया गय था नेश्टा कोश्चन है सोतन्रता संघर्श के दवरान राष्टी विद्यालोग की स्थापना किसने की थी कोश्चन के स्वस्टी करणर दिखते हैं असोहयोग अंदोलन के दवरान राजनांद गाउं के डाक्टर बल्देव प्रसाद मिस्रा, पदुम पुन्ना लाल बक्सी, बंसी लाल के सहयोग से राष्टी विद्याला एक खोला गया इनमें ठाकुर प्यारे लाल सी की मुख्य भुमिका थी नेश्टर कोईशन है वर्साद 1921 में राजनांद गाउं के 37 दिनों तक एक मिल में हुई हर्टाल इसका नेत्वी तक इसने किया था, इसका सही अंसर है अप्सन उप्टोक्त में से कोई नहीं, इसमें से दोस्तों कोई नहीं है कोईशन का स्पश्टी कराणर दिखते हैं 1922 में राजनांद गाउं के बी एंसी मिल में लगभग 36 दिनों तक चलने वाली हर्टाल का नेत्वी तक ठाकुर प्यारे लाल सी द्वारा किया गया था नेश्टर कोईशन है यहां कहा जाता है कि 36 गर में पाए गए पूरतात्व सिक्के इसा पूर्वा दूसरे सदी से संबधित है इन मुल्यवान सिक्को का क्या नाम है इसका सही अंसर है अप्शन डी आहत या पंचमार का मुद्रा कोईशन का स्पश्टी कराणर दिखते हैं महात्मा गांधी ने 36 गर के कितनी बार यात्रा की है इसका सही अंसर है अप्शन भी दो बार कोईशन का स्पश्टी कराणर दिखते हैं 20 दिसंबर 1922 को गांधी जी का प्रथम 36 गर में आगमन हुआ था तथा 25 से 28 नौमर 1923 तक गांधी जी ने 36 गर की दूसरी बार यात्रा की थी नेश्टर कुश्चन है 36 गर मित्रा 36 गर का प्रकासित होने वाला पहला अक बार है जो किसन 1900 में प्रकासित हुआ था इसे किसने प्रारामभग किया था इसका सही अंसर है आप्शन जी माधाव राव सप्रे और पंडित राम राव चींचोल कर दोनों ने मिलकर इसका प्रकासन किये थे क्वेशन के स्वश्री करना दिखते हैं 36 गर मित्र 36 गर से प्रकासित होने वाला पहला मासिक समाचार पत्र है जो 1900 में प्रकासित हुआ था तथा 1937 में आर्थिक अभाव वा अंग्रेजों के विरोत के काराल बंद हो गया इसका दूसरे संस्थापक माधा राव सप्रे वा राम राव चिन्चोल का था नेश्यक कुश्चन है पूर्व काल में पंदरिया ये इस्टेट का नाम क्या था इसका सही अंसर है आप्चन ये मुक्तापूर प्रताबगर कुश्चन के स्पस्टि करार दिखते हैं पंदरिया चमिदारी का पूर्वा नाम मुक्तापूर प्रताबगर था नेश्यक कुश्चन है आखिल भार्दी कांग्रेस कमेटी के बैठक से बंबाई से लौर्टेस हुए कांग्रेस के प्रमुक नेता को 9 अगस्ता 1942 को निम्न लिकित में से किस इस्थान पर गिरिपतार हुए थे इसका सही अंसर है आप्चन ये मुक्तापूर कुश्चन के स्पस्टि करार दिखते हैं भाड़ा छोड़ो अंदोलन के दवरान नाव अगस्ता 1942 को बंबाई अधिवेशन से वापस आने के दवरान 36 गड़ के प्रमुक नेताओं को मध्य प्राहांत वा मुंबाई की सीमा पर इस्थित मलकापूर नाम इस्थान पर गिरिपतार कि नेश्ट कोशन है निम्न लिखित में से कौन से कथन सही है 20 दिसंबार 1922 को महात्मा गांधी का 36 गड़ के राइपूर में आगमन हुआ था यह कथन सही है साथियां पर दिखिए 21 दिसंबार को धमतरी पहुंचे तथा वहाँ एक जन सभा को सम्बोधित किया फिर यहाँ पर अगला कथन है राइपूर में उन्होंने आनन समाज के वाश नालाय में महिलाओं की सभा को सम्बोधित किया यहाँ पर दोस्तों इसका तीनों कथन सही है इस तरीका से हमारा सही अंसर होगा आप्शन यह एक दो यवाम तीन सही है कोशन का स्वश्री करार दिखते हैं में सुधार है तू मेजर एगन्यू ने निमन लिखित में से किन करमाचारियों का निउक्त किया था इसका सही अंसर है आप्शन दिखिए यहाँ पर बराण पाड़े आमिल दथा अमिन आदी को निउक्त किया गा था इस तरीका से हमारा इस कुश्रन का सही अंसर होगा मेजर एगन्यू ने अधिक्षक बनने के बाद माराठा कालिन वेस्ता के पटेल पत को समाक्त किया तथा आमिन और पांडिया नामाग दो पत बनाएं से साधिकारी का पत पूर्वा वर्ति थे निम्ना लिखीत में से कौन सा कथन सही है यहाँ पर दोस्तों कथन दिया है उनको कौन से कथन सही है उसके बारे में जानना है भारती राश्टी कांग्रेस का अठासव इंक्यानवे का नाकपूर अधिवेशन चतिसगर में राजनितिक चेतना का विकास का एक काराक था यह देखिए इस अधिवेशन के अधिक्षता मदरास के वकिल पी आनन्द चारलू ने किया इस तरीका से हमारा तीसरा अप्षन भी सही है इस तरीका से कुट के माध्यम से हमारा सही अंसर होगा अप्षन डीप एक और तीन सही है कुश्चन का इस पस्टिकरार दिखते है अठरा साव इकिस में पी आनन्द चारलू की आधिक्षता में नाकपूर में हुए आविजित कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में 36 गड के माधाव राव सप्रे वामार राव लाखे सी एम ठकर तथा राम गोपाल तिवारी आदी समील हुए थी यहां दोस्तों अठरा साव इंक्यान बे है चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए क्योंकि यही हमारा महिनत का फल होता है नेश्टा कोश्चन है यहां पर सूची एक और सूची दो को सुमिलित करना है यहां पर सूची एक में दिया है ब्रिटिस सासन काल में 36 गड में विकास के चरण यहां पर दिखिए ग्रेट इस्टैनरोड यहां पर दिखिए यहां पर वर सभी दिया गे ग्रेट इस्टैनर चरोड का निर्माड और अगे यहां पर देखीए दुसरा आपसंदिया है रुद्री बैराज का नीर्माड यहां पर दूस्तों रुद्री बैराज का निर्माड 1912 में हुआ था आगे यहां पर देखिए और तो इसका सही अंसर है आपसन दिखिए यहां पर 1897 इस तरीका से हमारा सही अंसर होगा एक फिर यहां पर दीखिए दूस्ति यहां पर 12र,2,3 इस तरीका से हमारा सही अंसर होगा जिस ऑपसन में 1422 और 13 होगा तो चलिए देखते हैं किस अपसन में है यहां पर दिखिए दूस्तों आपसन फॉस्ट दिया है यहाँ पर एक चार दो और तिन दिया है यह हमारा इस कोश्चन का सही अंसर है कोश्चन के स्पस्टिक करार दिखते हैं 1862 में ग्रेट इस्टैनर रोट का निर्मार किया गया था फिर 1800 यहाँ पर दोस्तों 1800 यह 97 शतासी है यहाँ पर अठासी शतासी में शतासी में 36 गड़ बंगार नाकूर रेल्वे में विलाय कर दिया गया फिर 1897 में राजनांद गाओं के बी इन सी मिल ररंब हुआ फिर दोस्ति यहाँ पर दिखिए 1912 में रुद्री बैराज का निर्मार किया गया था यहाँ पर दिखिए यह टैपिंग मिश्टिक है यह 87 है अठासा शतासी है नेश्ट कुश्चन है सुची एक को यहाँ पर दोस्तों सुची एक में दिया है 34 गड़ के समचार पत्रक तो था सहयत्तिक संस्थाएं और सुची दो में उससे समधित इस ठांदिया है उन्स सभी को यहाँ पर दोस्तों सुमिलित करना है तो चली यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर दीखिए दोस्तों जो 36 गड़ मित रहा है यह पिंड़ा रोर्ट से समधित है यहाँ पर बुद्धी प्रकाश सभा का दोस्तों यहाँ बिलाशपूर से समवधी सरास्वती पुष्टकाला है, Rाजनान का उसे समवधी थाये, और आनन समाज पुष्टकाला है, रायपूर से समवधी थाये, इस तरह का से हमारा इस question का सही अंसर होगा, दिखिए, तीन, दो, चार और एक, जिस option में दोस्तों, तीन, दो, चार एक प्रस्वति पुस्तकालाई की स्थापना, 1909 में ठाकूर प्यारे लालशी द्वारार राजनान गौं में किया गया था आनन्द समाज वाशनाला रहपूर में साथी यहां पर दिखिए बुद्धी प्रकास सभा का गठन विलासपूर में किया गए था नेश्टा कुश्चन है यहां पर अगला कुश्चन है निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है यहाँ पर निम्ल लखित में से कथन दिया है, उनमें से कौन से कथन सही है, इस सभी की, को यहाँ पर पढ़के कूट के माध्यम से आपको अंसर बताना है 36 गड़ को 1862 में माध्य प्रांद का संभाग बनाया गया, यह सही कथन है 36 गड़ के प्रत्यक जिले में डिप्टी कमिशनरी नियूक तक किया गया, यह भी दोस्तो सही है और यहाँ पर दिखिए तीसरा कतर, 36 गड़ के समस्तर जमिदारी को करद राजय का दर्ज़ा दिये गया, यह दोस्तो गरात आप्सन है इस तरीका से इस कुश्चन का सही अंसर होगा, कुट के माध्यम से आप्सन बी, एक और दो इस कुश्चन का सही अंसर है, आप्सन बी कुश्चन का स्पस्टी करार दिखते है, 1861 में नागपूर तथा उसके अंतरगत आने वाले छेतरों को मिलाकर मध्यप्रांद का गठन किया गया फिर 1862 में पाँच नए संभाग बनाया गये, जिन में 36 गड़ को एक संभाग बनाया गया था, इसका मुख्याला रैपूर था और जिसमें रैपूर, बिलासपूर, संभारपूर जीले बनाया गये, तथा प्रसासन हेतूर, प्रतेक जीले में डिप्टी कमिस्टर न्यूक दिया गये, तो चलिए यहां पर देखते हैं कि कौन से सत्याग रहा किस्तिथी में हुआ था, यहां पर दिखिए, यहां पर दिखिए दोस्तों जो रूदरी नावागाउं, दोस्तों जो रूदरी नावागाउं सत्याग रहा ये, अगास्ता 1930 में हुआ था, मोहबना दोस में हुआ था इस तरीकते इस question का सही answer हो गा अप生न दिखी ए तीन 2 नरह यहां पर दुस्तो चार और उर जिस option में 3 2 & 4 1 आपसर है कि वो इस question का सही answer हो का तो चलिए reseह पर दिखते हैं 3 2 4 और एक यहाँ पर दोस्तों देखिए आप्शन सी इस कोश्चन का सही आंसर है इसमें दिया है तीन दो और चार एक इस तरीका सिसका सही आंसर होगा आप्शन सी कोश्चन का स्पृष्टिकरार दिखते हैं प्रमुग जंगल सत्याग्रह निम्न लिखित थे गट्टा सिले सत्याग्रह जुन 1939 में हुआ था फिर मोहबना पोडी जुलाई 1930 में हुआ था रूद्री नावागाउं अगास्ता 1931 में हुआ था तामोरा जंगल सत्याग्रह सि टूबर 1930 में हुआ था नेश्ट कोश्चन है निम्नल लिखित में से कौन से जोड़ी 36 गड़ का समाजिक राजनिति संगठन तथा व्यक्ति से सुमिलित है इसका सही अंसर है आपसंदी किये आपसंदी समीत्री मंडल राजी में स्थापित किया गया था 1906 में पंडी सुन्दला सर्मा दुआरा कोश्चन के स्पष्टि करनर देखते हैं पंडी सुन्दला सर्मा ने 1906 में राजी में समीत्र मंडल नामाक एक संस्था की स्थापना की थी नेश्ट कोश्चन है धमतरी जिले में सरवा प्रथम राश्टी विद्याला की स्थापना किसने की थी इसका सही आंसर है आप्शन बी बाबु छोटे लाल स्रिवास्तों ने धमतरी जिले में सरवा प्रथम राश्टी विद्याला की स्थापना की थी क्वेश्टन के स्पष्ठी करार देखते हैं अस्वयोग अंदोलन के रशनात्मा कार्यकरत के तहत धमतरी में बाबू छोटे लास रिवास्तों ने राश्टी विद्याला की स्थापना की थी नेश्टर कोईश्टन है निम्नले की कथन को पढ़कर सही उत्तर को चुनिए इसका सही आंसर है आप संदिखे यहां पर कथन को पहले पढ़ते हैं ब्रिटिस रक्षाड काल में 36 गड़ का ब्रिटिस समराज्य में विलाय हो गया दोस्तों यह इसको विलाय नहीं किया गया थ हमारा सही आंसर होगा आप संदिखे जिस आपसन में दोऔर तीन सही ँगा होगा हमारा सही आंसर है माध्यम थे इस काल में 36 गड़ के प्रसासन के लिए नागपूर रेसी डेसी के अंतरगत अधिक्चक निप्त किये गए थे नेस्टे कोश्चन है विलाय के बाद ब्रिटिस सरकार दौरा 36 गड़ में निम्न लिखी सुधार किये गए इसका सही अंसर है आप्सन दोस्तों यहां पर कूट के माध्यम से चुनना है तो यहां पर पहले इस कोश्चन को पढ़ लेते हैं दिवानी यहां फाउशदारी नियालाय की वैस्था की गई यह भी दुस्तों सही है प्रत्यक जीले में जीला पुलीस अधिक्शक का नियुक्त किया गई यह भी सही है रैपूर में केंदर है जैलž का निर्माड किया नागपूर राज्या का प्रिटिश सासन में विलाय के पहस्याद अंग्रेजी शासन दोरा अन्यक सुधार की गए। जिसमें न्यालायों कि इस्थापना पुलीस प्रसाशन में सुधार हेतु पुलीस अधिक छको कोई न्युक्ती के इंद्रिये जेल की स्थापना रैपूर डाग घर बना तथा पोस्ट मास्टर पाथ की स्थापना की गई निम्ना लिकित में से कौन सी जोड़ी साविना अवग्या अंदोलन के दूसरे चरण में 36 गड़ की गाती विधी याम नितिवत्त में सुमिलीत नहीं है इसका सही अंसर है आपसन देखिए आपसन डी मार्च 1932 में दूरगा में नमा कालून का उलंगन घंचाम सी गुपत द् यह दोस्तों इस कुश्चन का सही अंसर है यह गलत है कुश्चन के स्पश्चिकरान देखते हैं 36 गड़ में नमक कानुन का उलंगन गांधी जी के द्वारा 12 अप्रेल 1932 को डांडी में नमक तोड़ने के साथ ही प्राराम हो गया था सविना अवग्या अंदोलन के प्रथम चरण में मार्च 1932 को इस्थागित कर दिया गया था नेस्ट कुश्चन है कि सुची एक को सुची दो के साथ यहां पर सुमिलित करना है सुची एक में दिया है भारत छोड़ो अंदोलन में 36 घड़ की घटना है और यहां पर दिती में समधित व्यक्ति दिया गया है इसका दिखते हैं रैपूर से अंत्रा यहां पर परस्रामसुनी समधित है और यहां पर दिखें दूस्तों दूसरा है राइपूर डाइनामाइट केस है दोस्तों जो राइपूर डाइनामाइट केस है इससे सम्मधित है आपसन दिखिए एक इस्वरीच और सूकला सम्मधित थे दूर्गा जीला कछरी में आग जनी की खटना किस ने की थी तो यहाँ पर दिखिए रगुन अंदन सिंग्रावल हैं कि थी और यहां पर दिख्ये दोस्ति यहां पर डा रैपूर में वेद्यार्थियों का जूलूस यहां पर दिखिए रडवीट से सास्थी द्वरा किया गयर था इस तरह से दोस्तो हमारा इस कुरें का सही अनसर हों होगा option दिखिए चार एक तीन और दो इस question का सही अंसर होगा option यहां पर दिखिए चार एक दो और तीन option डी इस question का सही answer है question का सफ़स्टी करांड दिखते हैं राइपूर सहयंत्रा केस के नायक परस राम सोनी थे जो बम गोला आधी निर्मार करना चाहते थे बिलखान रायन अगरवाल इस्वरी चरार सुकल आधी डायनामाइड से जेल के दिवार को उड़ाना चाहते थे जो रायपूर डायनामाइड कांड के नाम से जाना जाता है दूर्गा कोट में लेटर वाक्स ओखणने तथा आग जनी की घटना रग लेकित कथान को पढ़िए यहां सही उत्तर चुनिए यहां पर दोस्तों जितने भी कथान उनको पढ़ना है फिर कोट के माध्यम से आपको यहां पर उत्तर बताना है तो 36 गड़ में 1917 में होम रूल लेक की साखाय खोली गई यह दोस्तों इसको यह कथन सही है इस संगठन के सदस्य की संख्या 36 गड़ में 17 सव से अधिक थी एक यह दोस्तों इस कथन दोस्तों गलात है साथी हां पर देखिए 36 गड़ में केवल तीला क्वादी हो मुरू लूप शक्रिया रहा यह भी दोस्तों इस कथन भी दोस्तों सही इस तरीका सिस्कूशन का सही आंसर होगा चलिए आप यहां पर दिखते हैं एक और तीन सही है टिलाग के होम रूर मध्य भारत तथा यहां भी 1917 में होम रूब लिक की स्थापना की गई तथा यहां पर अन्यक सखाय भी राराम ह किया गया नेश्ट कोशान है त्थिस गर में 1922 में हुए कंडेल नहर सत्य अगरहा निम्न लिकित नेता थे इसका सही अंसर है आपसन दिखिए यहां पर 15 सुंदर लार सर्मा छोटे लार सिर्वास्तो नारे राओ नरायन राओ मेगा वाले भी 1920 में हुए कंडेल नहर हर सत्य अगरहा के नेता थे यहां पर दोस्तों आपसन यहां पर एक जो गलत है इस तरह इसका से इस कुश्चन का सही अंसर होगा आपसन दो तीन और चार सही है कुश्चन का स्पस्टिकरार दिखते हैं 1920 में धमतरी के कंडेल गाओ में हुए कंडेल नहर सत्य अगरहा के नेता पंडि सुन्दा लाल सर्मा छोटे लाल सिर्वास्तो नरायन राओ मेगा वाले थे नेस्ट कुश्चन है निम्ना लिखित में से कौन से जोड़ी भा चतिस गड़ में भारत छोड़ो अंदोलंग की घटना तथा समधित विक्ति सुमिलित नहीं है इसका सही अंसर होगा आपसन यहां पर दिखिए यहां पर देखिए दोस्तो आप 1942 में राइपूर सेंटरल जेल में डायनामाइट से लेटर बाक्स उखरने वाले कौन थे तो यहां पर दोस्तो देखिए हैं पर आसलाम सोनी यहां घटना सुमिलित नहीं है कोश्चन का सपस्टी कराण देखते हैं 1942 में बिलखा नरायन अगरवाल इवाब उनके साथियों दोवारा राइपूर के केंद्रिय जेल की दिवार को उखरने तथा उसमें बन राज निती कहदियों को छोड़ाने का प्रयाज किया गया था इसे राइपूर डैनामाइट कान के नाम से जाना जाता है निम्नलिकित कथन को पढ़िए यहाँ पर दोस्तों जितने भी कथन दिया है उनको पढ़ना है फिर कूट के माध्यम से आपको आंसर बता रहा है तो चलिए यहाँ पर देखते हैं पहला कथन है 29 जुलाई 1938 को पंडी 23 सकर्ट सुक्ला ने माध्या प्रांत के दितिये कांग्रेस मंत्री मंडल का गठन किया था यह दोस्तों सही कथन है यहाँ पर इस मंत्री मंडल में प्रांत के विधा योजना का प्रराम किया गया था अहाँ पर दोस्तों 8 नॉब्बर 1949 को मंत्री मंडल ने त्याग पत्रा यह दिये यह भी दोस्तों सही और यह दोस्तों सिकेन वाला जो कथन है वो गलत है इस तरीका से दूस्ट इस कोस्टें का सही अंसर होगा आप्षण दिखिए 1 और 3 जिस आप्षण में दूस्त एक और 3 है वो इस कोस्टें का सही अंसर है आप्षण डिए एक और 3 सही है कोश्चन के स्पुस्टी करार दिखते हैं 1935 के अधिनियम के प्रवधानों के अंतरगत 1937 में हुए प्रांतिय वैस्थापिका के चुनाओं में कांग्रेश की जीत हुई तथा माध्य प्रांत में एन आर एन भी खरे के निर्तित्य में मंत्री मंडल का गठन किया पंडित रवी संकर सुकल सिक्षा मंत्री बनाये गए जिन्होंने सिक्षा मंदिर योजना प्राराम हकी थी एक वर्षा पस्चाद एन भी खरे ने इस्थिपा दे दिये जाने के बाद पंडित रवी संकर सुकल ने मध्य प्रांत का मुख्य मंत्री बन गया दितिये विश्य विद्धक में भारतियों से बीना पुछे भारती सैनिकों को सामिल किये जाने के विरोध में इस मंत्री मंडल के सदैस्योतों ने इस्तिपा दे दिये निम्ना लिखीत में से किस वर्स चतिस गड़ मध्य प्रांत का एक संभाग बना इसका सही अंसर है अप्सवन भी 1862 यहाँ पर दिखे दोस्तों बहुत बार इस कोश्चन को पूछा गया है कोश्चन के स्पस्टिकरार दिखते हैं प्रसास्निक सुईधा के द्रिष्टी कोर से नाकपूर राजय और उसके अंतरगा सामिल छेत्रों को मिलाकर 1861 में मध्य प्रांत का गठन किया गया तथा 1862 में 366 गड़ को संभाग का दर्जा दिया गया और इसका मुख्यालाय रहपूर को बनाया गया इसके अंतरगात राजपूर बिलासपूर और संभालपूर तीन जीले बनाये गये नेश्ट कोईशन है निम्नलकित कथन को पढ़िए और यहाँ पर कूट के माध्यम से आपको अंसर देना है तेहाँ पर दिखिए पहला कथन है नाव अगस्त 1942 को राइपूर में कंग्रेशो जनों के जूलूस निकाला गया जिसमें अंग्रेजो भाराज छोड़ो अंद्योलन के नारे लगाये गये फिर राइपूर के यहाँ पर दूसरा कथन दिखिए यह हमारा इस कोशन के यह कथन सही है साथियां पर दिखिए रैपूर के एक युवाक राम कृष्ण सी ठाकूर ने नाकूर के हाई कोड भवन में तिरंगा फैराय यह भी दोस्तो इस कथन सही है यह फर्स्ट और सेकेंड कथन सही है तथा बिलासपूर में वेदियार्थियों ने 9 अगस्ता 1942 को हर्ताल की दोस्तो कर दिखते हैं 9 अगस्त 1942 को गांधी जी की गिरिपतारी के विरोध में रैपूर में एक विशाल जुलूस निकाला गया 9 सितंबर 1942 को ठाकूर प्यारे लाल सी के पूतर राम कृष्ण सी एवाम उनके मीत्र वरलाब दास ने नागपूर के हाई कोड में तिरंगा फाराने के आरोप में गिरिपतार किया गया जबकि विलाजपूर में युवाको द्वारा दो अक्टूबर 1942 को गांधी जीनती के दिन एक विशाल जुलूस निकाला गया था निम्ना में से कौन से जोड़ी घटना तथा व्यक्ति सुमिलित नहीं है इस तरीका से देखिए हाँ पर समादा में राजनितिक सम्मिलन साथ से आठ दिसंबर 1946 को डाक्टर खूब चंद बग्गल दुवारा किया गया था यह दोस्तो सुमिलित है यहाँ पर बिलाजपूर में विद्यार्थियों सबता हम 13 से 15 दिसंबर 1946 में भुवन भासकर्शी दुवारा किया गया यह भी दोस्तो हमारा दुसरा अप्सन भी यह भी दोस्तो सुमिलित है यहाँ पर देखिए तहसिर राजनितिक सम्मिलन बेमे तरह 31 दिसंबर 1946 को मोहनलाल बाकली वाल द्वारा किया गया यह भी दोस्तों सही है यहाँ पर दिखिए दोस्तों हमारा यह वाला डी वाला आप्शन गलत है रैपूर के गांधी चौक में तिरंगा भाहराना 15 अगस्त उनिस सही तैलिस को पंडि रही संकर सुक्रत दोस्तों कौन सी जो आप्शन है वो सुमिलित नहीं उसको पूछा गया तो इस कुश्चन का सही अंसर होगा आप्शन यहाँ पर दिखिए डी साथी यहाँ पर दिखिए दोस्तों बिलाजपूर में तिरंगा भाहराना 15 अगस्त उनिस सही तालिस को राम गोपाल की आरी द द्रंगा फहराय गया रैपूर के गांधी चौक में वामर राव लाखे द्वारा जबकि पूलिस लेन में आर के पाटील ने तिरंगा फहराया दूरगा में घंशान सी गुप्त और विलस्पूर में राम गोपाल तिवारी ने तिरंगा फैराया था नेश्टा कोईशन है निमने लेखित कथन को पढ़िये और सही उत्तर चुनिये कथन एक दिया है 20 जुन 1915 को रैपूर के टाउन हॉल में 36 गड़ के लगभाग 300 माल गुजारों का समेलन हुआ यह दोस्तो इस कथन सही है यहाँ पर देखिए इस समेलन क की अध्यक्षता राव सहाब दानी ने की थी है दोस्तो गलत था इस समेलन में राश्टी मुद्दों पर विचार किया गया यह भी कथन गलत है इस तरीकाँ दोस्तों इस कोईशन का सही आंसर होगा आप्शन ए के वल एक सही है कोईशन का स्पश्टी करार दिखते हैं 20 इसका सही आंसर है आप्शन ए कैप्टन एडमन के स्पश्टी करार देखते हैं ब्रिटिस सरक्षड काल में 36 गर में न्यूक्त प्रथम अधिक्षक कैप्टन एडमन थे जबकि क्राफ़ाड अंतिम अधिक्षक थे नेस्ट कोईशन है धमतरी में किस वर्स राश्टी विद विद्यालाई की स्थापना की कोश्टन का स्पश्टी करार देखते हैं असवयोग अंदोलान के दावरान 1921 में धमतेरी समय चतिस गर के अन्यक इस्थानों पर राश्टी विद्यालाई की स्थापना की नेस्ट कोश्चन है निमना लिखित में से कौन सी जोड़ी 1854 से 1861 प्रेक्सर तक चतिस गर्ड की प्रसास की उकाई और उसका अधिकारी सुमेलित है इसका सही अंसर है अप्शन डी पोस्ट मास्टर लेप्टी नेंथ इस्मित सुमेलित है कोश्चन के स्पश्टी करार देखते हैं ब्रिटिस आसन के दावरान 1854 के पस्चा लेप्टी समाग विभाग के अधिकारी न्यूक्त किया गया था नेस्ट क्वेशन है 1870 से 1900 तक रैपूर जिले में निम्न लिखीत में से कौन से संगठन स्थापित हुए यहां पर दिखिए लिटरारी एंड चैन्टिफिक एस्यूएशन इसका भी दोस्तों स्थापना हुआ फिल का अप्शन ही एक दो तीन चार सही है कि कोश्चन का स्पश्चिक कराण दिखते हैं वन्यूसी सदी के अंत तथा बिश्वी सदी के फ्राड़म में रैपूर में लिटरेरी एंड साइन्टिफिक एस्यूएशन मालिनी रीडिंग कलब और चैन्टिश गड़ बाल समाज कव किया था इसका सही अंसर है आप्शन सी नहर के उप्योग पर जुर्माना के करण उनिस सो बीस में कंडेल गाओं के किसानों ने आंदोलन किया था कोश्चन का स्पश्चिक करार दिखते हैं ब्रिटिस आसन द्वारा धमतरी जिले के रूदरी गाओं में महानदी पर बांध वा नहर निर्मार का जल राप्त करने के लिए 10 वर्ष का अनुबन अनिवार्य किया गया किसानों द्वारा अनुबन करने से इनका इंकार करने पर उन पर जल चोरी का आरोप लगाया गया जिसके विरोध में कंडेल नहर सत्यगरा हुआ था नेश्ट कोश्चन है साविना आवग्या अंदोलन के दारान किसने 15 अप्रेल 19 साथीस को रैपूर में नामा कानुन तोड़ा इस तरीकास इस कोश्चन का सही अंसर होगा देखिए यहाँ पर महंद लच्मीन रायर दास पंडित रवी संकर सुक लशेट गोविन दास और द देखते हैं 36 गड़ में सविना आवग्या अंदोलन की शुरुआत पंडित रवी संकर सुक लेने की थी उन्होंने नमक बना कर नमक कानुन तोड़ा इस समय उनके साथ द्वारिका प्रसाद मिस्ट्र और महंत लच्मी नरायर दास गोविन दास आदी नेता भी उपस्चित है निमनलेकित कथन को पढ़िए यहां पर दोस्तों कथन दिया गया है उसको पढ़ना है और कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाओ करना है सुप्री टेंडेंट के रूप में मेजर एगन्यू हुने 36 गड़ की राजधानी रतनपूर से रैपूर इस्थांटरित की यह दोस्तों यहां पर कथन है यह सही है उसने 36 गड़ के प्रसास्निक धाचे का पुनर गठन किया यह भी दोस्तों सही है उसने 36 गड़ में पंचायत वैस्ता इस्थापित किया था यह दोस्तों गलत है इस तरीक से इस कुश्चन का सही अंसर होगा आपसन यहां पर भी एक ए प्राइपूर को 36 गड़ की राजधानी बनाना, 36 गड़ के प्रसासन में परिवर्तन करते हुए परगनों का पुनर गठीत कर सत्तेश परगनों के इस्थान पर नव परगना बनाना तथा मुद्रा विनिमाय के छेत्र में विसंगियतियों को दूर करने के लिए, 36 गड़ में लागान व्यस्था को पूनर निर्धारित करना आधी कारिया इनके द्वारा किया गए था, नेश्टर कोश्चन है, माध्या प्रदेश में सरव प्रथम अंग्रेजी प्रसासन ने किसकी वाकालत की सनत सन 1932 में छिन ली थी, इसका सही अंसर है आप्शन B. ठाकूर प्यारे लाल कोश्चन के स्वश्ची करार दिखते हैं, सन 1932 में माध्या प्रांद में सरव प्रथम अंग्रेजी प्रसासन ने ठाकूर प्यारे लाल सी की वाकालत की सनत छिन ली थी, नेश्टर कोश्चन है, माध्या प्रदेश के प्रथम मुख्य मंत्री के रूप में पंडीत रवी सं अंकर सुकला ने कार्या किया, इसके सही अंसर है, आप्सन यहां पर दिखिए, 1947 से 1956, अप्सन ए, कोश्चन का स्पैस्टी करार दिखते हैं, पंडीत रवी संकर सुकला ने, 1947 से 1956 तक मध्या प्रांद का मुख्य मंत्री रहे, तथा 1956 में इनका मृत्यू भी हो गया, यह वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स हमें कमेंट करके, जरूर पताईए धन्यवाद,